Hello everyone, मैं निधि और आज हम बनाएंगे साबुदाना खिचड़ी। साबुदाना खिचड़ी बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होती है और ये gluten free है, तो gluten free लोग भी इस खिचड़ी को खा सकते हैं और यह खिचड़ी व्रत के लिए भी बहुत ही उपयोगी है, आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। चलो अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी साबुदाना लिया है और इसको मैंने अच्छे से धुलकर, अ, चार से पाँच घंटे के लिए भिगोकर रख दिया था। जब ये अच्छे से फूल जाएगा तब मैं इसे स्टेन कर लूँगी और इसका जो पानी है वो इसमें से निकाल लूँगी। आप छन्नी में इस तरह से स्टेन कर सकते हैं। देखिए मेरा जो साबुदाना है उसका पानी प्रॉपर तरीके से निकल गया है और अब मैं इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए मूंगफली का ड्राई रोस्ट किया है और ड्राई रोस्ट करके उसका एक महीन सा, आ, पाउडर तैयार कर लिया है। और दो मीडियम साइज के मैंने आलू लिए हैं और इनको मैंने काट कर इस तरह से रख लिया था। और अब मेरा जो साबुदाना है उसे मैं एक और बर्तन में निकाल लूंगी और जो मैंने मूंगफली का पाउडर बनाया है वो अपने साबुदाने में ऐड करूंगी, ताकि जो एक्स्ट्रा पानी मेरे साबुदाने में रह गया है वो इसे सोख ले और मेरे जो साबुदाना खिचड़ी का टेस्ट है वो बहुत ही उभर कर आए। आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। इस तरीके से मैंने सारा मूंगफली का जो पाउडर है वो मिक्स कर लिया था और जब मेरा ये अच्छे से मिल गया है तो मैंने एक, अ, पैन अपने गैस पर रख दिया था और उसमें दो चम्मच मैंने घी डाला है। ये देसी घी का मैं यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद मैं इसमें जीरा ऐड करूँगी और उसके बाद मैंने जो मेरे आलू मैंने कट करके रखे थे उनको मैं भून लूँगी। आलू भूनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आलू भूनने से जो हमारा आलूओं का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। देखिए मैं इस तरह से अपने आलू सारे जो हैं वो मैंने भून लिए हैं और इसमें मैं थोड़ी सी काली मिर्च और व्रत वाला जो नमक होता है वो मैंने इसमें यूज़ किया है। अगर आप इसे व्रत में खाना चाहते हैं तो आप व्रत का नमक यूज़ कीजिए और अगर आप नॉर्मल खाना चाहते हैं तो आप कोई भी नमक इसमें यूज़ कर सकते हैं। जब मेरा ये आलू अच्छे से भुन जाएंगे तो मैं इसमें साबुदाना, अ, जो है वो ऐड कर दूंगी और अच्छे से मिक्स करूंगी। अगर आप चाहें तो इसमें वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको अच्छी लगती है, और तो नहीं अच्छी लगती है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ी देर के लिए आप इसे ढककर पकाएं क्योंकि, अ, ढककर पाँच से छः मिनट आप इसे ढककर पकाएं तो ये और भी अच्छी हो जाती है। मेरे पास मैंने जो मूंगफलियां थी वो मैंने थोड़ी सी बचा ली थी और वो भी मैंने इसमें ऐड कर दी है क्योंकि मूंगफली से इसका टेस्ट और भी अच्छा आया था और देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही थी। और देखिए जो मेरी खिचड़ी है वो बनकर तैयार हो गई है और अब मैंने इसमें धनिया पत्ता ऊपर से ऐड किया है थोड़ा अच्छा, ताकि मेरी जो खिचड़ी है वो देखने में भी बहुत अच्छी लग रही थी। अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आप देखिए मेरी जो खिचड़ी है साबुदाना वो तैयार हो गई है और अब मैं इसे सर्विंग बाउल में डाल देती हूँ और अब ये बिल्कुल खाने के लिए रेडी है। अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी हो कमेंट करके ज़रूर बताएं।